Jammu Kashmir के सेकुलरिज्म की मिसाल दूर विदेशों में दी जाती है, यहाँ के भाईचारे की एग्जाम्पल जो है दूर विदेशों में दी जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं खलल डालने का प्रयास भी जो है यहाँ पर किया जाता है। जहां एक तरफ से नवरात्रों का शुभ आरंभ कल से हो रहा है, वहीं रमजान के पाक महीना भी जो है वो 14 अप्रैल से जो है शुरू हो रहा है। इसी बीच में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की बात करें, उन्होंने हाउस में, जनरल हाउस में एक रेजोल्यूशन पास किया था कि मीट की या फिर स्लॉटर हाउस की जितनी भी शॉप्स हैं वो बंद रहेंगी। हालांकि इस ऑर्डर को मॉडिफाई कर दिया गया है। प्रश्न ये है, इस ऑर्डर की जरूरत क्या थी? क्या यहां पर पहले नवरात्रों का आयोजन नहीं किया जाता था? क्या यहां पर पहले इस तरह का माहौल नहीं था? इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं सीनियर एडवोकेट शेख शकील अहमद साहब। आइए इनसे बात करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया आपका बहुत।
सर, जिस तरह से नवरात्रों का शुभारंभ हो रहा है और रमजान का पाक महीना भी एक साथ आ रहा है, किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, ये कोई कुदरत इलाही का एक कमाल है। काफ़ी अरसा से आप देख रहे हैं कि हमारे जितने भी फेस्टिवल्स हैं वो इकट्ठे ही आ रहे हैं। मुझे लगता है कि जो अल्लाह ताला हैं, हमारे भगवान हैं, वो भी चाहते हैं कि हम अमन से रहें, प्यार से रहें, चैन से रहें। और आपको मालूम है हमारा कल्चर ऐसा है, प्लूरल सोसाइटी है, हम लोग सभी मिलजुल के अपने फेस्टिवल्स मनाते हैं। मैंने थोड़े दिन पहले भी ये कहा, मैंने कहा ये वो शहर है जहाँ जब कृष्ण जन्माष्टमी की जब झांकी निकलती है तो आप देखते हैं कि राजेंद्र बाज़ार में हमारे तालाब खटीकान से जितने भी हमारे मुस्लिम भाई हैं वो सड़क पे आते हैं और फूलों की पत्तियां जो हैं उस झांकी के ऊपर अपने हिंदू भाइयों के ऊपर लहराते हैं। ठीक है, इसी तरह आपको पता है हमारा ताज़िए का जुलूस निकलता है पीर मिठा से। हमारे हिंदू भाई पीर मिठा से लेकर शहीदी चौक तक, करबला तक जिसे कहते हैं, छबीलें लगाई होती हैं, शरबत से कहते हैं, और इतनी आस्था है हमारे हिंदू भाइयों को भी। तो बताने की भी मुझे <laughs> ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप ये देखिए कि ये जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का जो ऑर्डर आया था, इससे मुझे लगता है कि कोशिश की गई हमारे इस सेकुलर एटमॉस्फेयर को थोड़ा सा पल्यूट करने की। और आपको मालूम है कि इमीडिएटली कंसर्न एक्सप्रेस किया गया, और मैं मशकूर हूँ Jammu की सिविल सोसाइटी का, इतना मैसिव रिस्पॉन्स आया। सभी ने कहा कि ऐसा आर्डर तो होना नहीं चाहिए था, हर एक की अपनी एक आस्था है, और एक तरफ से हमारे पावन नवरात्रा शुरू हो रहे हैं, दूसरे में जिसे कहते हैं कि माह रमज़ान भी शुरू हो रहा है, तो हम तो इकट्ठे ये त्यौहार मनाते आए हैं सिंस टाइम इमेमोरियल। तो ज़रूरत क्या थी इस आर्डर को इशू करने की? और मुझे लगता है कि ultimately better sense has prevailed, और ये बड़ा पॉजिटिव मूव है जो इस आर्डर को मॉडिफाई किया गया है। आज वो ऑर्डर इशू भी हो चुका है, और विद सर्टन राइडर्स के बाकायदा जिसे कहते हैं टिंटेड ग्लासेस यूज़ किए जाएंगे, मीट को पर्दे में रखा जाएगा। और I fully respect the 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 riders the fixed by the corporation in the new order. और मैं शुक्रिया अदा करूंगा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का कि उन्होंने अप, उनको अपनी गलती का एहसास हुआ और मैं मैडम शमा परवीन जो कि सिदरा से कारपोरेटर हैं, जिन्होंने कल बड़ी मजबूती से ये मामला जो है ये कल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हाउस में उठाया और हमारे बाकी साथियों ने भी इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि जो जिन भावनाओं का शमा जी ने इजहार किया है हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। और उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने अपने हाउस के आर्डर को मॉडिफाई किया है, जो कि अभी सोशल मीडिया में वो आर्डर आ चुका है। तो एक खुशी की लहर जो है वो दोबारा जिसे कहते हैं तमाम सर्कल्स में इस Jammu शहर में फिर आ गई है कि सभी लोग जिसे कहते हैं कि रमज़ान के दौरान एक बड़े हिसाब से जिसे कहते हैं जिसको भी मीट कंज्यूम करना है या वो मीट शॉप्स जो हैं वो खुली रहेंगी जिस तरीके से जो भी उस आर्डर में कंडीशंस इम्पोज की गई हैं।
अगर रमज़ान का पाक महीना नहीं होता तो नवरात्रों का ही महीना होता या नौ दिन के लिए जो देवियों की पूजा की जाती, तो तब क्या इस ऑर्डर को समर्थन देते आप?
देखिए, मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, मैं बिल्कुल क्लियरली आपको एक चीज़ कहूँगा कि आप देखिए फर्स्ट टाइम इस किस्म का ये आर्डर इशू हुआ है। आप देखिए, और मैं एक चीज़ और आपसे शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, नवरात्रास चल रहे हैं और ये फर्स्ट टाइम नवरात्रास नहीं आए हैं और आपको मालूम है कि एक बड़ा पाकीज़गी का, रूहानियत का माहौल नवरात्रों में होता है और ऐसा नहीं है कि मतलब कोई जानबूझ के इन दिनों में कोई मीट की जो कोई कोई कंजम्पशन जो है वो या किसी अपने हिंदू भाई के सेंटिमेंट्स को हर्ट करने के लिए कोई करेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और मैं आपको एक चीज़ कहूँगा कि इस किस्म का माहौल बनाना, इसकी कोई यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। इस किस्म से अब हम अपने खानों के ऊपर, अपने पहनावे के ऊपर, अगर आप देखिए हम बात कर रहे हैं कि हमने मुकाबला करना है अमेरिका का, यूरोप का, हम एक डेवलप कंट्री बनने जा रहे हैं, एक सुपर पावर बनने जा रहे हैं और इन इश्यूज़ को मुझे लगता है कि हमें एक साइड पर रखकर हमें आगे उन्नति की बात करनी चाहिए, विकास की बात करनी चाहिए। हम स्मार्ट सिटी की बात कर रहे हैं, Jammu को स्मार्ट सिटी बनाने की बात कर रहे हैं, तो मुझे ये लगता है और साथ में मुझे लगता है कि हम हमारी जो आने वाली जनरेशन्स हैं हमें उनको बताना चाहिए कि हमारी तारीख क्या थी, हमारा भाईचारा क्या था। यहाँ Jammu में रामायण में, अब मैं रामनगर से आता हूँ, हमारे रामनगर में रामायण में हमारे जो बुज़ुर्ग थे जो वो रामायण में रोल प्ले किया करते थे, कई करेक्टर्स का रोल जो थे हमारे मुस्लिम भाई किया करते थे। और Jammu में भी हमारे कई नुक्कड़ नाटक और ये रामलीला यहाँ जो मंदिर में होती है, दीवाना मंदिर में, वहाँ पे भी कई करेक्टर्स जिसे कहते हैं फोर्टी सेवन में भी हमारे कोई मुस्लिम भाई जो है उनमें काम प्ले किया करते थे। तो Jammu का इस किस्म का माहौल है। आपको मालूम है अक्सर कहा जाता है, Jammu के भाईचारे की मिसाल दी जाती है कि शेर और बकरी ने जिसे कहते हैं यहाँ पर इकट्ठे घाट पे पानी पिया था। तो जब इस किस्म का फ़िज़ा है, इस किस्म का माहौल है, और मैं बार बार एक चीज़ दोहराता हूँ, कुछ लोगों को Jammu का जो पीस है, जो अमन है, वो पसंद नहीं शायद आ रहा है। वो लोग चाहते हैं कि यहाँ पे भी एटमॉस्फेयर को विशिएट किया जाए। लेकिन मैं मुबारकबाद दूंगा।
Jammu म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को कि मतलब एटलीस्ट देखिए, गलती जो है ना, कहते हैं टू एर इज़ ह्यूमन, वो इंसान ही क्या जिससे गलती ना हो। तो मुझे लगता है कि अगर गलती हुई भी उसको इमीडिएटली रेक्टिफाई कर लिया, सुधार लिया गया है। इसके लिए मैं पूरा श्रेय दूंगा कारपोरेशन को, अपने कारपोरेटर्स को भी और म्यूनसिपल कमिश्नर मैडम अवनी लवासा को भी कि उन्होंने इस सेंसिटिविटी को समझा, लोगों की भावनाओं को समझा। और अल्टीमेटली मैं आपको फिर यही कहूँगा, ये हमारे सांझे फेस्टिवल है, ठीक है। हम सब ने मिलकर, हमने, आप देखिए हमारे बच्चे एक ही स्कूल में पढ़ते हैं, हम एक ही जीएमसी में जाते हैं, एक ही सब्जी मंडी से हम सब्जी खरीदते हैं, तो फिर ये फ़र्क क्यों इसे कहते हैं?
फर्क होना भी नहीं चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ, अगर हिंदूज़ की या मुस्लिम्स की बात करें, ये दोनों भाई हैं, दोनों ही एक सिक्के के दो पहलू हैं और हर धर्म में जो है हम लोग शिरकत करते हैं, चाहे दिवाली है चाहे ईद है, हम खुशियों के साथ स्वागत करते हैं, खुशियों के साथ एक दूसरे को गले लगाते हैं। और जिस तरह से नवरात्रास और रमज़ान अगर एक साथ आ रहे हैं तो इसमें भी एक पॉजिटिव मैसेज है और उसी पॉजिटिविटी को जो है हमें खोजना चाहिए, ना कि इसमें खलल डालने की या फिर नेगेटिविटी जो है वो फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। इसी के साथ करण सिंह और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे। नमस्कार।